ये नजारा ना होता, अजी वावा तो कीजिए, कि ये नजरे ना होती, तो ये नजारा ना होता, इतनी खूबसूरत सरोजी ना होती, तो बलवन्त जी का गुजारा ना होता, तो कहा है, हुमारे पापा जी कहा है, इनके तो शाथी सिर्ट का सिर्ट है, आपको बड़ा पता ह इनकी शादी जी हुए है पहले बात इनकी गोल्डन घड़ी के लिए जोरोधार ताहिया फुर्जाली चाहिए बहुती चमक रही है पापा जी घर माले में चाहिए देखिए करुण जी यही जिंदीगी का सार है सुबही से लेकर रात तक सिफ आपको जूट बोलना है ठीक है ठीक है लेकिन मैंने जूट नहीं बोला अच्छा बहुत अप्रिक्टों जाएंगे देखिए यहां पर अभी कुछ सर्प्राइज दोगा उसमें वह तो हैंगे लेकि एक चीज कहना चाहता हूँ कि जो बलवन जी है वो जिंदगी में कभी स्वर्ग नहीं जाएंगे कभी स्वर्ग नहीं जाएंगे क्यों कि यह इतनी मस्ती में रहते हैं जहां जाते हैं वही उस्वर्ग बना देते हैं लेकिन क्या खुरू को दिक्कत है जो हमारी शिर्फा दिया है उन्होंने का दा कि जरा ममी जी से घुलवाई दीजिएगा पापा जी को जरा देखते हूं ममी जी आज तो खुश है देखे कितना खुशी का माँ ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ- अभी है बाकी तो विशाली को यही कहूंगा कि आपकी मुस्कुराहट ने मेरे होश उड़ा दिये अजी वावा तो कीजिए कि आपके मुस्कुराहट ने मेरे होश उड़ा दिये मैं होश में आने ही वाला था आप फिर से मुस्कुरा दिये लेकिन लेकिन एक बार ममी जी पापा जी को देखे इनकी आँखों में बोली दीजिए कि आपकी नजरों से आपकी नजरों से एक बाप ममी जी के लिए जोड़ आता लिया देखे आज इसमा खुशिका देना है कि आपकी नजरों से आपके नजरों से आपके दुफ दर्थ में मैं सामिल हूँ नजरे मिलाने को दिल चाहता है Oh my God, this is the best उप्नाई है और एक बहुत रहा नालिया हो द दिली चाहिए चेते हमें बहुत जाहिए आप बहुत कुछ है आज हमारी ममी भी बहुत कुछ है एक बार जोर लाता है हमारी ममी ये और पापाई जी दोड़ों के लिए क्या बात है बिना म्यूजिक ये बिना